Hello everyone, good morning. Swarupa blog में आप सभी को स्वागत है। आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ ठीक हो। सुबह से एक न्यू ब्लॉग स्टार्ट किया और मैं सुबह ही सुबह न्यू ब्लॉग स्टार्ट कर देती हूँ। तो अभी मेरा सब काम हो गया था और उसके बाद मैं बिस्तर फोल्ड करके आ गई थी किचन में नाश्ता बनाने के लिए। और नाश्ता में ओस्ट बनाऊंगी और फटाफट ओस्ट बना के उसके बाद ना जितना बर्तन है सब कुछ धुलाई कर लेंगे। और आज खाने में केला का फूल बनाऊंगी। केला का फूल ना एक एक करके सफाई करने में बहुत टाइम लग जाता है, तो पहले मैं नाश्ता कर लेती हूँ, उसके बाद केला का फूल में एक एक करके उसको, मतलब जिसने banaya है केला का फूल उनको पता है कैसे सफाई करते हैं। तो ओस्ट में ज़्यादा नहीं बनाया, थोड़ा सा ही बनाया। अभी कर लेती हूँ नाश्ता और उसके बाद मैं आऊँगी किचन में दोबारा। अभी नहीं।
देखो हमारा लड़का है ये, ये ऐसे वाला कपड़ा पहनाने के बाद ना पूरा लड़का ही लग रहा है। अभी बाल है नहीं, हेलो कर दो। वो अपना कैमरा में खुद को ही देखती है, देखो कैसे देख रही है। अभी ना डॉक्टर के पास लेके जाती हूँ। ऐसे तो कम हो गया, लेकिन ये जो निशान है ना, इन निशान को ठीक करना है। ये देखो लड़का है, लड़का है। केला का फूल मैंने इधर उबालने के लिए रख दिया और इधर लौकी काट के रख दिया। लौकी थोड़ा ज़्यादा ही डालूंगी। और ये मूंग की दाल है, मूंग की दाल को थोड़ा सा फ्राई करके फिर मैं पानी डाल के धुलाई करूंगी, उसके बाद सीटी के लिए रखूंगी। और ये लौकी भी डाल के ना दो सीटी लगा देंगे तो दाल गल जाएगा। और केला का फूल में नमक और हल्दी, हल्दी डालना ही है। जब आप उबालो ना, नमक हल्दी डाल के अच्छा से उबाल लेना है। उसके बाद छोटा-छोटा आलू काटना है और आलू के साथ में बनाऊंगी। तो अभी मैं कर लेती हूँ, पहले आलू काट लेती हूँ।
केला का फूल पंद्रह मिनट तक उबल जाए, उसके बाद पूरा पानी निकाल देंगे और उसके बाद लगाएंगे तड़का। और छोटा छोटा बिल्कुल आलू काटना है और लौकी के साथ मूंग की दाल बन रहा है और केला का सब्जी बना रही हूँ और सजना फली आलू का भी सब्जी बनाऊंगी। तो आज पूरा खाना veg बन रहा है। आ, मेरा मायके में पूजा है तो नील पूजा बोलते हैं, हर चैत्र महीने में आता है ये पूजा, लड़का के लिए करते हैं सब। आ, तो मेरा मायके में ही मंदिर है तो उस मंदिर में होता है पूजा। आ, तो मेरा बेटी का ना मैं बतासा देती हूँ, जितना मेरा बेटी का वेट है उसके हिसाब से उतना ही वो मतलब वेट में बतासा चढ़ाती हूँ भगवान को। तो इसके वजह से मैं veg खाना बना रही थी। मम्मी ने बोला नॉन veg नहीं बनाना। तो मैं तीन साल पिछले साल दिया था, उसका पिछले साल भी दिया था, तो तीन साल हो जाएंगे इस साल, अगले साल नहीं, मतलब तीन साल के लिए मैंने बोली थी।
और केला का फूल बनाने के लिए छोटा छोटा करके आलू काट लेना है और अदरक और जीरा। अदरक जीरा थोड़ा ना मिक्सी में पेस्ट नहीं होता है, मैं जितना पेस्ट बनाया उतना नहीं डालूंगी, जितना मतलब चाहिए उतना ही डालेंगे। और केला का फूल सरसों का तेल में बनाना बहुत टेस्टी बनता है। और तड़का में डालना एक चम्मच जीरा और दो तीन हरा सूखा मिर्ची और उसके बाद तेज़पत्ता और बिल्कुल छोटा छोटा करके जो आलू काटा था उसको आलू को ना अच्छा से फ्राई कर लेना है। और उसके बाद अदरक जीरा का पेस्ट डाल के और फिर अच्छा से भून लेना है। और फिर डालना है केला का फूल। और बहुत टेस्टी बनता है केला का फूल, लेकिन उतना ही एक एक करके सफाई करने में टाइम भी लगता है। तो केला का फूल पता नहीं कहाँ से लेके आया था, ऐसे तो बाज़ार में मिलता नहीं है। इधर केला का पेड़ बहुत है तो उधर से काट के लेके आ सकते हो। और नमक और मैंने ना हरा मिर्ची डालना, केला का फूल जब भी बनाओ ना हरा मिर्ची का पेस्ट बना के डालो, काट के डालो। लेकिन आज ना मेरा घर में हरा मिर्ची बिल्कुल भी नहीं था तो मुझे पता भी नहीं नहीं था। तो जब मैं बनाने लगी खाना तब देखा तो नहीं है, तो इसके वजह से मैंने थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर ही डाल दिया था। और ज़्यादा तीखा नहीं होता है केला का फूल ना, तीखा बिल्कुल भी नहीं होता है। आ, मतलब तीखा करने से अच्छा नहीं लगता है। कोई भी चीज़ तीखा बना दो तो टेस्ट नहीं होता। कोई कोई तीखा ना भी बनाओ ना वो ज़्यादा अच्छा लगता है, जैसे केला का फूल तीखा नहीं होने से ज़्यादा अच्छा लगता है। और मैंने थोड़ा सा अदरक जीरा का पेस्ट बचा था, कम से कम चार पाँच चम्मच मैंने डाला था उसमें, और जितना बचा था उसमें मैंने डाल दिया था थोड़ा सा खसखस। और उसके बाद डाला था काला जो राई है, राई मैंने वो पीला वाला राई ना ख़राब हो गया तो मैंने उसको फेंक दिया था। और काला राई दो चम्मच जैसे मैंने डाल दिया। और उसके बाद वही है, हरा मिर्ची नहीं है तो सूखा मिर्ची के साथ मिक्सी में पेस्ट बना लूँगी। थोड़ा सा हल्दी और नमक डाल दिया था पेस्ट बनाने के टाइम। और उसके बाद जो दाल तड़का लग गया था, दो सीटी में दाल और लौकी अच्छा से गल गया था, उसमें पानी डाल के हल्दी हल्दी डाल के उसके बाद मैंने उबालने रखा था और अच्छा से उबाल जाए। और उसके बाद मैं दाल को तड़का लगाऊंगी और लास्ट में बनाऊंगी सजना फली और आलू उसका सब्जी। सजना फली आलू का सब्जी भी बहुत अच्छा लगता है, लेकिन सजना फली का जो आलू डालना है ना वो छिलके नहीं डालना, ऐसे ही डाल देना है, वो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने आलू नहीं छिला था। और केला का फूल ना धीरे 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 उसको पकाते रहना है। जब थोड़ा सा उठा के मैंने देखा था नमक, तो नमक बिल्कुल ठीक है। और नमक ठीक होने के बाद मैंने डाल दिया था चीनी और घी। चीनी और घी डालना है लास्ट में, थोड़ा सा गरम मसाला, तभी है ना केला का फूल और टेस्टी हो जाता है। और जैसे veg खाना बनाओ ना तो घी के साथ ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मेरा दाल तड़का लग गया था, ये सजना फली आलू बन रहा था और केला का फूल भी बना के मैंने डाइनिंग टेबल के ऊपर रख के आया था। और थोड़ा जितना मतलब पानी डाला ना सूखने के बाद डालेंगे।
ये जो मैंने पेस्ट बना के रखा था, राई और खसखस का। तो देखो बर्तन भी धुल गया, सब कुछ हो गया था मेरा, बस अभी खाना खाना है। लेकिन ये इसी का वेट कर रही थी, जैसे सजना फली बन जाए उसके बाद ही सबको खाना देंगे। तो बस हो गया था, थोड़ा बहुत और बचा था। और तेल में ना मैंने जीरा डाला था, सजना फली आलू डाल के अच्छे से फ्राई करना, मतलब खूब अच्छे से नहीं करना है, थोड़ा बहुत फ्राई करके उसके बाद पानी डाल देना है। और देखो मैंने पेस्ट डाल दिया था, अदरक, मिर्ची, जीरा, राई और खसखस, चारों को मिक्स करके मैंने जो पेस्ट बनाया था मैंने डाल दिया। इसमें तीखा आप डाल सकते हो, जितना तीखा डालोगे उतना ही अच्छा लगेगा। लेकिन केला का फूल में ना ज़्यादा तीखा नहीं करना। थोड़ा सा मैंने चीनी डाल दिया और मेरा हर खाने में चीनी पड़ता है, आप सभी को पता है। मैं चीनी बिना मुझे ऐसे लगता है ना खाना अच्छा नहीं लग रहा है, मतलब थोड़ा सा ना खट्टा मीठा मुझे पसंद है। सजना फली आलू ना राई के साथ ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। हाँ तो अभी देखो खाना बन भी गया और मैं सब कुछ टेबल के ऊपर लेके आ गया, लेकिन मेरा गैस आज कुछ भी नहीं किया, मतलब किचन बिल्कुल भी नहीं साफ हुआ है। तो अभी पहले खाना खा लेंगे, परी को खिला देंगे और परी सो जाएगी, उसके बाद ना मैं भी सो जाऊंगी थोड़ा। और शाम को पूरा किचन साफ करूंगी जब पानी आएगा, क्योंकि गार्डन में पानी देना होता है तो इसके वजह से ना आप ज़्यादा टाइम सो नहीं सकते हो। खाना जब मैं खा रही थी ऐसे भी साढ़े तीन बज गया था, तीन साढ़े तीन बजे हमारा दोपहर का लंच होता है। चाहे आप कितना भी जल्दी बना लो इतना टाइम लगता है भूख। सुबह में स्कूल जाता है ना, इसके वजह से हमारा ऐसे ही आदत बन गया। मेरा परी को अकेला खिलाती हूँ ना तो परी बिल्कुल भी नहीं खाती है, सबके साथ ही बैठ के खा लेते हो। कभी कभार मैं खिला भी देती हूँ। और लौकी दाल मेरा शुभम को पसंद नहीं है, शुभम बोला एक भी लौकी ना मेरा प्लेट में नहीं आना चाहिए। अब परी को आप लौकी दाल मतलब दाल में कुछ भी डाल के दाल बना दो, मेरा परी अच्छा से खा लेती है। और उसको मैं छोटा से ऐसे आदत बनाया और शुभम को नहीं बनाया ना आदत, इसके वजह से वो ऐसे करता है अभी बड़ा होने के बाद भी। और परी को मैं जो भी खाना बनाती हूँ ना उसको प्लेट में सब कुछ थोड़ा थोड़ा रखती हूँ, तो वो अपना हाथों से जितना खाएगी उसके बाद मैं खिला दूँगी। और अपना हाथों से ही खाना बच्चों को देना चाहिए ताकि छोटा से आदत हो जाए। और मेरा बेटी गई थी डॉक्टर के पास तो एक मलहम दिया है लगाने के लिए, क्रीम टाइप का कुछ, तो वो बोला ठीक हो जाएगा। दवाई भी दिया खाने के लिए, तो मैं दवाई नहीं खिलाऊंगी, बस खाली लगाऊंगी जो क्रीम दिया है। तो अभी मेरा हस्बैंड का खाना भी मैंने प्लेट में लगा दिया था, लेकिन उनका कुछ काम कर रहा था इसके वजह से अभी तक आया नहीं। ठंडा हो जाए, गर्मी आ गया ना तो खाना ठंडा ही अच्छा लगता है। तो अभी देखो खाना खाने के बाद आधा एक घंटा सोई थी, उसके बाद आ गई किचन में, पूरा किचन साफ करना है। आज कुछ भी नहीं किया था किचन में। मैं जब सोई थी ना तो दिमाग में वही चल रहा था किचन साफ करना है, मतलब मैं पूरा काम करके जब सोती हूँ ना तो इतना टेंशन नहीं होता है, लेकिन वही ये आधा घंटा सोने के बाद मैं उठ गई और फिर आ गई थी किचन में। पानी भी बहुत जल्दी आने लग गया ना, साढ़े चार पौने पाँच बजे तक पानी आ जाता है। और किचन अच्छे से साफ हो जाए ना फिर बहुत आराम मिलता है।
मुझे तो मिलता है भाई, मेरे को ना किचन जब तक अच्छे से सफाई ना हो जाए ना तब तक बहुत टेंशन में रहती हूँ मैं। तो अभी किचन साफ करने के बाद में जब तक मैं किचन सफाई कर रही थी, मेरा बेटी और एक काम बढ़ा के बैठी है। बेडरूम में ना आधा बोतल पानी गिरा दिया, तो अभी बेडशीट चेंज करना है और मैंने पंखा चला के आ गई थी तब तक ये सूख जाए। आ, क्योंकि मैट्रेस अभी मैं धूप में डाल नहीं सकती और आजकल ना मेरा बेटी का ड्रामा बहुत ज़्यादा हो गया है। पानी डालना ना उसका डेली का काम है और पानी डाल जैसे डाल देती है बेडशीट उठा देती हूँ और उठाने के बाद ना दोबारा वही बेडशीट लगाने का दिल बिल्कुल नहीं करता है। तो इसके चक्कर में मेरा डेली बेडशीट धुलाई हो रहा है। और एक कितना भी उसको पानी में डाइनिंग टेबल के ऊपर खाना खिलाओ चाहे किधर भी खिला दो, लेकिन वो पानी गिराएगी गिराएगी। ये इसका ना एक मतलब डेली रूटीन काम है। तो अभी आ, मैं बोतल दो बोतल भर के रखती हूँ और खाना बनाने के टाइम ना पानी ख़त्म हो रहा था तो इसलिए दो बोतल और एक्स्ट्रा भर के रख दिया। देखो मेरा गैस चूल्हा पूरा सफाई हो गया है और उसके बाद जितना बर्तन था सब सफाई कर दिया। और कितना अच्छा लगता है ना जब किचन सफाई होता है। कढ़ाई को ना अच्छे से मैं घिस नहीं पाया, मेरा हाथ बहुत ज़्यादा दर्द है तो उसके वजह से अच्छे से मैं कढ़ाई नहीं घिस पाया। और कढ़ाई में ज़्यादा घिसती भी नहीं हूँ, पुराना हो जाता तो मैं दुकान में दे देती हूँ। और ये वाला बेड ऐसे ही रहता है, ठीक करके रखती हूँ, फिर मेरा परी फिर गंदा कर देते हैं। अभी दूसरा रूम में तो पंखा चल रहा है, जब तक वो मैट्रेस सूख ना जाए तब तक आप बेडशीट लगा नहीं सकते हो। तो मेरा बेटा आ गया था खेल के, खेल के आने के बाद उसको कुछ खाना चाहिए शाम को, तो दूध और बिस्किट लेके बैठे हैं और मेरा बेटी भी बैठ गई। और ये बिस्कुट का जितना क्रीम है परी खाएगी और जितना बिस्किट है शुभम खाएगा। आज देखो सूख गया है इस रूम का, तो मैं अभी वही ये पिलो कवर भी चेंज कर देती हूँ। जब बेडशीट चेंज करना है तो वो इसके साथ ही पिलो कवर लगाना है। तो पिलो कवर भी मैंने खोल के फेंक दिया था। तो पिलो पता है बेडशीट में कल ही बिछाया था, मतलब एक दिन भी नहीं हुआ, दोबारा फिर लगाना है। तो पिलो कवर के साथ ही मैं लगाती हूँ, इसके वजह से मैं पिलो कवर भी खोल दिया था और अच्छे से सूख गया था। एक डेढ़ घंटा में पंखा चला के रख दिया था ना, तो अच्छे से सूख गया था। तो अभी मेरा सब काम भी हो गया और रात का खाने में कुछ नहीं बनाएंगे, veg khana sab kuchh थोड़ा थोड़ा बचा है, थोड़ा नहीं ज़्यादा ही बचा है, तो बस वही खाना खा लेंगे। और चावल भी मैं बना के रख दिया था। तो गर्मी आ रहा है तो मेरा घर में रोटी बहुत कम बनेगा। और अभी देखो सब कुछ हो गया, तो अभी आप सबको ना बाय कर देती हूँ। फिर मिलेंगे कल सुबह एक न्यू ब्लॉग के साथ। लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर लेना। गुड।